चले बंदू आंगे बढ़ते हैं आज फिर से एक वोकैप के अगले शो की तरफ और होफुली आप सभी वर्ट्स को पेंडाउन कर रहे होंगे डे बाई डे सीख पा रहे होंगे और यह स्रीज लगातार आपकी कंटीनिव है और इसका फायदा उठाई है आप साथ ही अपने यार सब यार दोस्तों के साथ रेलेटिव जे के साथ जो वास्तों में एक्च्वलन कंटेंट की डिमांड है जिनको रिक्वायर है उनके पास जरूर सेयर करिए आईए बढ़ते हैं नेस्ट वर्ड जो है वह है आपका डाइनस्टी वर्ड सब्सिटीशन के स्रीज को आंग अरे कंट्री में क्या चलता था मोनार्की चलती थी मोनार्की का मतलब क्या होता है मोनार्की मतलब होता है राजा साही मोनार का मतलब होता है राजा साही है ना तो मोनार का मतलब क्या होता है मोनार का मतलब राजा होता है मोनार का मतलब राजा होता है मोनार का मतलब राजा ह तो जो राजा साहित ते उसमें डानेस्टी चलती थी एक वन सा नुगत क्रम में चीज़े चलती थी पहले राजा एक्षुन में गदी पर बैठता था फिर उसके बाद उसका पुत्र फिर उसके बाद उसका पुत्र सारे उत्तराधिकार यह पूरा डानेस्टी सिस्टम चलता तो यह रीन एक वर्ड आता है तो रीन है रेगमी का मतलब होता है सासन काल और मुनार्की मतलब राजा साई अब देखे वर्ड तो आपने बेसिकली एक डिसकस किया है लेकिन उस वर्ड से कितनी चीजें में निकाल पा रहा हूं और वह आपके लिए बहुत fruitful होने वाली है ठीक है तो एक वर्ड आपको dynasty याद करना है इसका मतलब राजवन्स ठीक है फिर आपको मुनार्की समझना है मुनार्की का मतलब राजा साही मुनार्क के वल याद रखे मुनार्की याद हो जाएगा मुनार्क का मतलब होता है राजा और मुनार्की मतलब जो र कई बार आपको इस टेंट्मेंट देगा द्वर्मेंट गुभर्वर्मेन्ट भाइंक किंग आरकविय दोनों के लिए ध्यान रखियाथ एसा नहीं कि मश्वल राजा के लिए रानी के लिये अलग है आपको कुछ न ही जय रूब件 काल है उसको तेन्योर बोलते हैं है आफो तेन्योर का मतलब जानता हो आप सासन काल वो तो यह बहुत सारे वर्ड है जो गया थरी हो गया हो हो गया उइसे नहीं याद होगी कि एक वर्ड और उसका आरत याद करने बैठ गये है और नहीं याद आपको खुद से यह काम करना होगा तब आप और बेतर सीख पाएंगे चलिए फिलाल आगे बढ़ते हैं तो यह क्या है सक्सेशन आफ रूलर्स बिलॉंगिंग टू वन फैमिली एक ही फैमिली से जो लगातार एक वल्स राज करता है उसी को डायनेस्टी बोलते हैं ना जैसे है तो इस तरीके से भी में आप पूसली डायनेस्टी के बारे में बात करते हैं अगला है आपका हाईज्ruct करने का मतलब क्या होता है हाईजक क लेना क्कास्टा से एरुप्लैन के लिए आप यूज़ी करते हो हैना तो एरू प्लैन को क्या कर लिए है ठीक है पूरे बसको या पूरे aeroplane को या किसी vehicles को पूरी तरीका से hijack कर लिए है मतलब पूरे तरीका से अपने control में ले लिए है ना और इसी तरीके से word एक आता है आपका kidnap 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 है ना kidnap करने का मतलब अपरहाण करना होता है कुछ उसी से मिलता जुलता word है और kidnap के लिए एक word आता है आपका abduct, कौन सा word आता है, abduct है ना, तो यह ध्यान रखिएगा तो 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 तीन तीन word, hijack के बारे में आपको समझ में आ गया होगा, siege करने का मतलब confiscate करना होता है, इस siege करने का मतलब confiscate, जब तो कर लेना, control कर लेना, तो कि रहें, control of a vehicle in order to force it to go away, a new destination are demand something, और वो जैसा कहेंगे फिर वैसा होगा, hijack करने के बाद, तो यहाँ पर एक नया word है, उसको भी समझ लेजे, siege, siege करने का मतलब जब तकर लेना होता है, इसका मतलब होता है, जब तकर लेना, मतलब क्या करना, confiscate करना, एक word आता है, आपका कौन सा, confiscate, confiscate करने का मतलब हो अगला word है, आपका momentary, m-o-m-e-n-t-a-r-y, एक momentary word होता है, एक momentous word होता है, दोनों word moment से बने हुए है, तो एक word और लिग लेते है, momentous, momentous का मतलब होता है, जो बहुत ही important है, जो बहुत ही important है, उसको बोलते हो क्या momentous, something that is very important, very significant, उसको हम लोग बोलते है, momentous है न, तो आद रहेगा यह word, hopefully आपको, बाकि momentary का मतलब होता है, छडिक, है न, छडिक, जो कुछ moment के लिए ही है, उसको बोलेंगे momentary, मतलब होता है, छडिक, that is for a very short time, है न, जो बहुत थोड़े समय के लिए है, बाकि दोनों word moment से बने हुए है, तो moment से आप समझ सकते हो, कोई जो moment ह है, वो कैसा है, बहुत थोड़े समय के लिए है, तो लोग है छडिक, जैसे इसी को बोलते है, transient, transient बोलते ही है, इसी को बोलते है, transitory, transitory, ठीक है, means क्या होता है, छडिक, बाकि, आप एक idiom यूज करते हो, nine days wonder, nine days wonder, चार दिन की चाननी, आप बोलते हो न, चार दिन की चानन है, फिर वही है, अनेरी रात, है न, तो यह जो माया वी संसार आप देख रहे है, यह क्या है, nine days wonder है, कुछ समय के लिए है, फिर उसके बाद यह क्या हो जाएगा, decay हो जाएगा, nest हो जाएगा, destroy हो जाएगा, इसका destruction हो जाएगा, चलिए, फिलाल आँगे बढ़ते है, तो momentous मतलब क्या होगे, important होगे, कोई moment जो बहुत ही momentous है, बहुत ही important है, तो यह word ध्यान रखिएगा, एक तो momentary बताया, आपको एक momentous बताया, momentary मतलब छड़िक, momentous मतलब important है, बहुत है न, nine days wonder का मतलब जो बहुत ही थोड़े समय के लिए है, उसको बोलोगे, बाकि एक वर्ड हम लोगोंने यह transitory सीखा और transient सीखा, तो total पाच वर्ड यहाँ पर सीखें, और पाचों के meaning, I hope so, आपको clear हो गया होगे, कि जो momentary है, वो छड़िक, momentary, transitory, transient, nine days wonder, इन सभी का मतलब है that is for very short time, ठीक है, that is for very short period of time, और momentous मतलब होता है important, जिसको vital भी बूलत हो, जिसको significant भी बूलत हो, तो याद रख सकते हो, आए आँगे बढ़ते है, lasting only for a moment, इसका meaning वही हो गया, जो बहुत थोड़े समय के लिए, lasting only for a moment, कुछ समय के लिए उसके बाद last हो जाने व अगले वर्ड की तरब बढ़ते है, that is stoic, एक वर्ड है आपका stoic, stoic का मतलब क्या होता है, stoic का मतलब होता है, तटस्थ, तटस्थ का मतलब जानते हो आप, जो सुक और दुख में बिल्कुल एक समान situation में रहने वाला व्यक्ती है, उसको हम लोग stoic बोलते है, तटस्थ ब दुख हो या दुख हो, है ना, तो जैसे हमारे life का circle होता है, कैसा circle होता है, कि ये कुछ अप साते है, कुछ डाउन साते है, फिर अप साते है, फिर डाउन साते है, ऐसे आपके एक life की cycle चलती है, लेकिन एक ऐसा person जो पूरे situation में एक समान रहता है, इस बीच वाले line को follow करता है, ये मतलब बहुत ज़्यादा लाव होने पर बहुत खुस नहीं होता, बहुत नुक्षान होने पर बहुत ज़्यादा दुखी नहीं होता, तो इस तरीके का person stoic होता है, तटस्त होता है, एक सब्द में बोलोगे तटस्त, तटस्त का मतलब हो जाता है, neutral हो जाना, unbiased हो है ना, तो इसी का meaning आप कहोगे क्या neutral हो जाना, जैसे आप बोलते हो ना, कोई व्यक्ति जिसको नया नया ठीक है, दिल लगाए कहीं पर है, तो कैसा होगा, विल्कुल एक अलग जोन में होगा, एक अलग situation में होगा, लेकिन वहीं पर विचारा किसी के साथ, ठीक है, किसी न टाइप में चला गया, वो कैसा होगा, वो बिल्कुल स्टोइक टाइप होगा, उसको कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है, ठीक है, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, तो होफुली ये वर्ड आपको याद रहेगा, स्टोइक का मतलब हो गया, टतस्त, और ये देखेगा, इस नियुटरलिटी बाली जो क्वालिटी है, जैसे भगवान क्रश्न भी यही बात सिखाते है गीता में, क्या, कि वन सुड भीष्टऊइक, इंसान को कैसा होना चाहिए, इसको अन्बायस नहीं होना चाहिए, ठीक, उसको अपैसरेटिक होना चाहिए, तो ये बात ध्यान दे या फिर यसी को एक सब्द में आप आप कहते हो जो जिसको फरकी ना पड़े जो कैसा है इंडिफरेंट है इंडिफरेंट का मतलब है उदा सीन है ठीक है तो यह सभी वर्ड है ध्यान रखेगा एक वर्ड तो आपका इस टोईक है दूसरा वर्ड स्टोईशिस में इसका आपस आपस्टक नाउन है बागी एक तीसरा वर्ड अपैस्टिक चौथा वर्ड आपका यह पाच्वा वर्ड न्यूट्रल है ना तो यह वर्ड ध्यान रखेगा ठीक होफुली समझ में आ गया होगा तो कहरा वन हो इस इंडिफरेंट टू प्लैजर आर पेन जो इंडिफरेंट रहता है कब प्लैजर और पेन में दोनों सिच्वेशन में एक समान रहता है वो कैसा इस्टोइक है बाकि एक चीज़ी आप और नोट का लेजएगा कि इंडिफरेंट के साथ जो प्रिपोजिशन लगता है वो कौन सा लगता है टू लगता है इंडिफरेंट टू ज्यान र की तरफ गैस्ट्रोनामी नौक मतलब नाम दिया गया है उसको रखे गें सब्सक्राइन सबुआ जाता है आप ऐसे याद कर सकते हो है ना तो गैस्टरोणॉमी का मतलब है जो यूज चीज़े यूज की आती है यह जो भी फूड बनाए जाता उसको जो नाम दिये जाता है यूज इसको गैस्टूणॉमी बोलते हैं तो एक पहले इसका स्टेट्मेंट हो देख लीजेगा द कजीन का मतलब क्या होता है यह एक तरीके से कह सकते हो जो फूड बनाने की कला है उसको कजीन बोलते है तो द्यान देना जैसे आपका साउथ इंडियन डिस होती है तो यह क्या है एक तरीके कजीन है ठीक है तो द्यान रखेगा आर्टाफ फूड मेकिंग यह कह सकते हो आर्ट तो आड हैगा मतलब मर्डर होता है 159 साइट करने का मतलब होता है मंतलब कैसे होते हैं मर्डर से होता है, किलिंग से होता है, है ना, तो यह बात आपको ध्यान रखनी है, अब जैसे इन्फैंटी सैड लिखा है, तो इन्फैंट किसके लिए आता है, इन्फैंट आता है, नौजास्सिस के लिए, नूजास्सिस के लिए, नूजास्सिस के लिए आता है, किसके गवर्मेंट बहुत ज़्यादा सक्री है बहुत एक्टीव हैं इन्फैंटिस साइट को ले करके जो आज भी हम लोग बहुत समाज में रहे रहे हैं कि पुत्र की प्राप्ति के जाज के लिए starting में है न तो उस पे बहुत कानून बहुत सक्त है ठीक है तो you know very well तो फिलाल यहाँ पर देखें के तो एक word आता है इसी तरीके से 40 side 40 side का मतलब क्या होता है fetus आपने word सुना होगा ठीक है fetus fetus का मतलब क्या होता है fetus का मतलब होता है brun है न वाप में visiting situation है उसको हम लोग क्या बोलते है फीटस बोलते है फीटस का मतलब होता है बुरोण तो हध्या क्या कहलाती फीटी लाती है तो इसका मतलब killing of fetus यह कह सकते है Method killing of fetus, ब्रूण हध्या जैसे खासतर से यह बहुत जादा killing of fetus ठीक है यह आप जान रख सकते हैं तो Infantieside हड़ा केुछ साइट से बहुत सारे वर्ड बनते हैं आए देखे कवर करते कुछ वर्ड जो नहीं होंगे फिर आँगे कवर करेंगे लेकर फिराल कूसिस करते हैं कवर हो जाए जैसे आपका आता है मेट्री साइड मेट्री साइड मेट्री साइड मदर की हत्या ठीक है मर्डर आप मदर मर्डर आप मदर कैसे याद रखोगे मैट्री वर्ड किसके लिए आता है मदर के लिए आता है जैसे आपका आता है पैट्री साइड पैट्री साइड पैट्री साइड पैट्री वर्ड किसके लिए आता है फादर के लिए आता है तो मर्डर आफ किलिंग आफ फादर है ना जैसे आपका आता है फ्रैट्री साइड फ्रैट्री साइड का मतलब क्या होता है यह होता है किलिं आप ब्रदर भाई की हत्या जैसे आप जानते हो अगला वर्ड देख लेते हैं फिलिसाइड बच्छों की हत्या फिलिसाइड ये क्या होता है मर्डर आफ चेर्डरन जैसे इसमें बहुत ज्यादा आता है सोरोरी साइड ये किसके लिए आता है सिस्टर के लिए आता है सिस्टर के लिए जैसे युगजोरी साइड आता है युगजोरी साइड ये किसके लिए आता है वाइफ के लिए आता है वाइफ के लिए आता है युग जोरी साइड है ना सोरोरी साइड इसी तरीका से एक वर्ड और बनता है आपका फ्रेक्टरी साइड हो गया आपका और इसी तरीका से जैसे रेजी साइड राजा हकी हत्या रेजी साइड ये क्या आता है मर्डर आफ किंग या फिर क्वीन और कैनी साइट का मतलब क्या होता है? Killing Up for Dog टीक है? किसी कुत्ते की हत्या है जैसे आप हुमी साइट की बारे बात करतो हुमी साइट हुमी वर्ड किसके लिए आता है? मैन की लिए आता है हूमन की लिए आता है और अगर आपको जानकारी है तो ठीक है हूं या हूं किस से रिलेट करते हैं यह रिलेट करते हैं या तो आर्थ से या तो आर्थ से या फिर यह रिलेट करते हैं किस से मैं से हूमेन से रिलेट करते हैं या फिर हूमेन से रिलेट करते हैं तो दो चीजों से यह बहुत ज्यादा रिलेट करते हैं तो ध्या संजब है होगी तो इसका मतलब क्या है क्या क्तिhey क्या के लाता है यह आगे बढ़ते एँ आ बढ़ते हैं आगे जैसे जैसे आते जाएंगे वैसेवैसे discuss करते जाएंगे फ्लाल इतने word मैंने बता दिये आगला word है आपका feminist next word है आपका feminist अच्छे थोड़ा थोड़ा यह female से मिलता जुलता है जैसे feminine बोलता हो वैसे word है feminist तो यह क्या कहोगे? IST लगा है तो IST का मतलब common noun होता है तो feminine इसका मतलब है जो females के welfare के लिए काम करता है feminine welfare के लिए काम करता है नारी जाती के उत्थान के लिए काम करता है वो कैसा होता है feminist होता है इसतरी हों के कल्याड के लिए काम करने वाला व्यक्त ही पीकर आधे काम कहलाता है faceminist लेक Filipino एहalgic hein feminist पुरूस एक आनफी जिसके कॉलिटी जो है ना इसको फीमेल की तरीक है उसको humanist बोलते हैं तो दो अलग-अलग वर्ड हैं एक feminist और एक humanist है तो humanist मतलब like human तो जिसके अंदर यह कह सकते हो male who has female traits habits ठीक है a male who has female traits habits तो उसको क्या कहते हो humanist कहते हो तो यह दो वर्ड आपको याद रखने पड़ेंगे एक feminist और दूसरा आपका कौन सा humanist है यह humanist कई बार आप लिखते हो तो दोनों वर्ड आपको याद रहेंगे तो वही देखे लिख रहा है feminist के लिए क्या स्टेट्मेंट लिख रहा है one who believes in offering equal upon to human in all spheres एक ऐसा व्यक्ति जो यह मानता है कि जिस तरीके से मेल हैं उसी तरीके females को भी बराबर उसर दिये जाने चाहिए है ना मतलब वह स्ट्रियों के welfare के लिए काम करने वाला व्यक्ति है आप दोनों के इस टाइप का व्यक्ति है उसका gesture posture आप notice करिएगा बिल्कुल आए सेफो लॉजिस्ट यह वर्ड बहुत पूछा जा रहा है बार बार इंपोर्टन वर्ड है सेफो लॉजिस्ट का मतलब क्या होता है एक वर्ड है आपका सेफो लॉजिस्ट ठीक है यह लॉजिस्ट का जोगे वन विश्ट पूल्स है ना तो चुनावी उससे सग्य कह सकते हो है तो क्या कह रहा है वन विश्ट टीज एलेक्सन ट्रेंड वाई मीनस आप विश्ट पूल सा है उसको बोलता है सेफो लॉजिस्ट है और ऐसे बहुत सारे सेफो लॉजिस्ट आपको नीव चैनल में देखने को मिलेंगे आफ्टर एलेक्सन जैसे एलेक्सन कंप्लीट एलेक्सन कंप्लीट होना छोड़ो उसके पहले ही तो देखने को मिल जाएंगे है ना चली आँगे चलता है पैडिया ट्रेशियन एक अच्छा वर्ड है पैड़ वर्ड किसके लिए आता है चाइड के लि तो एक ऐसा व्यक्ति जो ट्रीट्मेंट करता है कि इनका जो जे है बच्चों की भीवारी हैं उनको तो त शिसुरुग विसे कई कह सकतब आप है ना उसको क्या बोलता हो पैडिया श्रीशियन बोलताओ आप कि लिए फिलाल आंगे बढ़ते हैं तो यह बात क्लियर हो गई इस्टेट्मेंट देख लिजेगा डाक्टर हूँ ट्रेट्स चेर्ड्रेन एक ऐसा डाक्टर जो बच्चों की ट्रीट्मेंट करता है बच्चों को ट्रेट करता है ठीक है सिसरूख भी से सगे कह सकते हूँ दूर को देखने का विजन है वह कैसा विज्यो नthose है तू क्या कह सकते हो वन who thinks one who can think about the future with imagination and wisdom जो अपनी imagination और wisdom के दम पर future वो प्रेडिक्ट कर देता है या future के बारे में सो सकता है वो कैसा विजियो नरी है है ना तो दार्सनिक है ये कह सकतो रेशी प्रोकेट एक वर्ड है आपने पढ़ा होगा रेशी प्रोकल प्रोनावन मैंने कहा था ऐसा प्रोनावन जिसमें क्या गरते हैं हम एक सन को रेशी प्रोकेट करते हैं जैसे पहले के समय में हमारे पास क्या नहीं होता था करेंसी नहीं होती लोग क्या करते थे बार्टर सिस्टम अपनाते थे बार्टर सिस्टम का मतलब होता है बंदू कि जैसे किसी व्यक्ति के पास चावल है राइस है दूसरे के पास गेंग है तो क्या करते थे करेंसी तो थी नहीं तो क्या करते थे आपस में रीशी प्रोकेट क बार्टर बार्टर वर्ड कई बार पूछा जाता है द्यान रखेंगा बार्टर मतलब होता है एक्स्चेंज करना रेइसे को एक वरड और और भोलते mutual mutual इसी को बोलते हैं तो ध्यान रखिएगा reciprocate है reciprocate है barter है exchange है या फिर mutual है इतने सारे word है आपके इस title के लिए next give and receive mutually तो same statement लिख रहा है give and receive mutually है ना आपस में आदान परदान करना ही reciprocate कहलाता है reciprocal कहलाता है mutual कहलाता है barter कहलाता है exchange कहलाता है इतने वर्ड हैं आपके पास auditorium जहापर audience बैठती है उसको बोलते है auditorium तो आप place where audience sit देखिए इसमें audio already मिल रहे तो audio मतलब होता है listeners तो सुनने वाले हैं है ना तो आप place where audience sit उसको बोलते हैं सबागार जिसको बोलते हो आप एक तो वह जगह होती ही जहाँ पर spectator होते हैं देखने वाले होते हैं एक वह जगह होती ही जहाँ पर सुनने वाले listeners है total है ना तो इसको बोलते है auditorium आई यूम नॉर्मली प्लेश को बताता है वाद द्यान बोलते है आडियो से याद रखेगा auditorium याद रहेगा आपको नेस्ट प्रोरोटाइप आज का आखरी वर्ड है प्रोरोटाइप इसके बारे में बात करते हैं प्रोरोटाइप के मतलब होता है किसी चीज़ की एक छूटा सा आप कह सकतो अजिवाट रहे प्रोरोटाइप आपको एपनियो डिवाइज के दिवाइज का कोई नेया मॉडल यह नेया मॉडल आया है वह किया प्रोरोटाइप है एक तरीक्ट अपर का ठीक है कोई मॉडल है जो तो रिसेंट में कोई बिल्कुल नई चीज आई है उसका कोई नया नया मॉडल that is called a prototype तो ये इसको याद करना आसान है टाइप से याद कर सकते हैं प्रोटो टाइप मन्दब क्या होगे है a model of any new device है ना उसको बोलेंगे आप क्या प्रोटो टाइप तो याद रहेगा बंदू फिलाल चलिए तो फिलाल आने वाले सेशन में यहीं तक रखते हैं कल हम लोग फिर से अगें इन्हीं के आंगे वाले वर्टो को फिर से आंगे करेंगे continue daily basis पर अपने नोट्स जरूर बनाते चलिए ठीक है और चुकि नोट्स अगर बनाते चलेंगे तो आपके लिए सेशन बहुत ज्यादा fruitful होने वाले हैं चले फिर लाल बंदे बंदू मिलते हैं ने सेशन में तब तक के लिए आप सभी को जैहिन थेंक यो क्लास